कृष्ण सूर्य के समान है, शास्त्र में कहा जाता है, तो उनका नाम भी सूर्य के समान है। तो ये देखिए कि इस जगत में अगर हम सभी लोग अंधकार इकट्ठा करने के बारे में सोचें तो क्या अकेला ही एक सूर्य पूरे विश्व के अंधकार को नष्ट नहीं कर सकता? बिल्कुल करता है, रोज ही तो देख ही रहे हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। उसी प्रकार से भगवान का नाम इस जगत में मान लो सब लोग मिल करके पाप की फैक्ट्री खोल दें और कहे हमारा पाप ले लो, हमारा पाप ले लो, और उन सारे लोग भी मिलकर इतना पाप नहीं कर सकते जो भगवान का एक नाम नष्ट कर सकता है। एक व्यक्ति के सारे पाप नहीं, पूरे जगत, समग्र जगत के सारे लोगों के पाप को भगवान का एक ही नाम नष्ट कर सकता नहीं, कर देता है एक्चुअली। अब कठिनाई यह है कि इंग्लिश में कहेंगे it is too good to be true. लोगों को इसलिए विश्वास नहीं होता है, उसने ऐसा हो ही कैसे सकता है। अब जिसने कभी सूर्य का दर्शन ना कहा किया हो तो उससे कहो कि कोई एक बल्ब पूरे शहर का या पूरे देश का अंधकार नष्ट कर सकता है तो विश्वास नहीं करेगा। तो क्या आप ये बताइए, सूर्यदेव उसके विश्वास पर निर्भर करें, भैया ये हम तो मा-, हम हमको मान ही नहीं रहा है तो हम, हम, हमें तो नष्ट नहीं करना चाहिए अंधकार। सूर्य उदित होता है तो हमारे विश्वास की अपेक्षा नहीं करता है, वह पाप न, वह अंधकार को नष्ट करता ही है। भगवान हमारे अविश्वास की प्रतीक्षा करें कि कब हम पर विश्वास करेगा तब अपना प्रभाव दिखाएंगे। क्या इस जगत में कोई वस्तु हम खाते हैं वह हमारे विश्वास की अपेक्षा करती है, भैया ये हम पर विश्वास कर ही नहीं रहा है। मान लीजिए कोई जहर खा रहा है तो कहे, जहर सोचे अरे हम तो विश्वास तो करता नहीं है तो हम इस पर क्यों अपना मारक प्रभाव दिखाएं। या कोई अमृत पिए तो कहे अमृत प्रभु जी सोच रहे हैं, अमृत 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 है कि भाई ये तो हमारे अमृतत्व पे विश्वास ही नहीं करता, इसे अमर कैसे बनाएं। Is it okay? तो भगवान का नाम अविश्वास से भी लिया जाए, मतलब बहुत विश्वास नहीं है, खाली बोल रहा है व्यक्ति, तब भी भगवान का नाम उसको पवित्र करेगा। और पवित्र होना शुरू हुआ तो उसको भगवान के नाम पर विश्वास होने लग जाएगा, क्योंकि उसको अनुभव होने लग जाएगा, हाँ ये तो हो रहा है। ओके, तो ग्रहण करते रहिए। मेरा काम यह है, मतलब भक्तों का सीनियर या जो भी श्रेष्ठ भक्तों का काम है, श्रेष्ठ से मतलब जो बड़े हैं थोड़े आपसे, उनका काम यह है कि आपको पकड़े रखें, भागने न दें। क्यों? क्योंकि क्रमे क्रमे से ही भक्त होइबे उत्तम। हर व्यक्ति नियोफाइट एकदम नई अवस्था से शुरू करता है। अगर वह भक्ति रोज करता रहता है तो धीरे धीरे क्रम क्रम से वह उत्तम भक्त बन जाता है, महाभागवत बन जाता है। लेकिन प्रारंभ में ऐसा अनुभव होता नहीं तो इसलिए लोग भग जाते हैं, अरे बहुत हो गया, जब दो साल कर लिए छोड़ देते हैं, वो नुकसान हो जाता है, मतलब वो गड़बड़ हो जाती है। लगे रहिए तो क्रम क्रम से एकदम महाभागवत बनेंगे, अर्थात हमेशा ही नित्य ही भगवान का दर्शन अपने हृदय में करने में समर्थ हो जाएंगे। It is too good and it is true. भगवान की महिमा अत्यंत अपार है और एक एक बात सत्य है। Okay, so we'll chant.